कांग्रेस के वरिष्ठ नेता और पूर्व मंत्री सुनील केदार को आज एक बड़ा झटका लगा है। दरअसल नागपुर की विशेष अदालत ने नागपुर जिला केंद्रीय सहकारी बैंक घोटाले में सुनील केदार को दोषी करार किया है। कांग्रेस नेता और पूर्व मंत्री सुनील केदार को कोर्ट ने बड़ा झटका दिया है। केदार को 150 करोड़ रुपए के नागपुर जिला केंद्रीय सहकारी बैंक घोटाले में दोषी ठहराया गया है। अदालत ने सुनील केदार, तत्कालीन बैंक अध्यक्ष केतन सेठ, मुख्य रोखे दलाल अशोक चौधरी, तत्कालीन बैंक प्रबंधक और तीन अन्य रोखे दलालों को दोषी ठहराया है। बाकी तीन को निर्दोष बताया गया है। दरअसल 2002 में सुनील केदार नागपुर डिस्ट्रिक्ट बैंक के चेयरमैन थे। उस समय बैंक का धन एक निजी कंपनी की मदद से कलकत्ता में कंपनी के शेयरों में निवेश किया गया था, लेकिन सहकारिता विभाग के एक्ट के मुताबिक बैंक से छूट लिए बिना बैंक का पैसा कहीं और निवेश बिल्कुल भी नहीं किया जा सकता। लेकिन इसके बाद भी इस नियम का उल्लंघन कर राशि का निवेश किया गया। इसके बाद निजी कंपनी दिवालिया हो गई, जिससे अनेकों किसानों का बैंक में रखा पैसा भी डूब गया। इस घोटाले के बाद कांग्रेस के वरिष्ठ नेता और पूर्व मंत्री सुनील केदार पर अपने स्वार्थ के लिए घोटाला करने का आरोप लगा। केस दर्ज होने के बाद मामला जिला सत्र न्यायालय में चलता है, लेकिन जब मामला फैसले के अंतिम चरण में था, केदार ने उच्च न्यायालय का दरवाजा खटखटाया और पूरी प्रक्रिया पर रोक लगा दी गई। इसके खिलाफ राज्य सरकार ने बम्बई उच्च न्यायालय की नागपुर पीठ का दरवाजा खटखटाया था। राज्य सरकार ने हाईकोर्ट से इस बाबत रोक हटाने का अनुरोध भी किया था। कोर्ट ने राज्य सरकार की मांग को स्वीकार कर लिया और रोक हटा दी। इसके बाद अब आज आखिरकार इस मामले में कोर्ट का फैसला आ ही गया है। कैमरा पर्सन अजित कुंवर के साथ अभिषेक पानसे की रिपोर्ट।